नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप सब? अभी गर्मियाँ थोड़ी सी स्टार्ट हो गई है। देखिए, जैसी गर्मियाँ बढ़ती ना, हमें ठंडा पानी पीना पसंद होता है। और आप देखोगे, जैसे फ्रीज का पानी हम पीते हैं तो हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। हमें मटके का ही पानी पीना चाहिए और मटके का पानी हेल्थ के लिए अच्छा भी होता है और टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है। इस वीडियो में हम ऐसी एक ट्रिक देखने वाले हैं जिससे हमारा मटके का पानी फ्रिज से भी ज़्यादा ठंडा होगा। साथ ही में हम देखने वाले हैं जैसे कि पुराना मटका हो या फिर नया आपने खरीदा हो तो इसको हमें कैसे रेडी करना है, इसमें पीने लायक पानी हम कैसे बना सकते हैं। और एक छोटी सी झलक हम देखेंगे कि ये मटका मैंने कहाँ से खरीदा और कितने प्राइस में मिला और कौन कौन से डिज़ाइन के मटके वहाँ थे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। तो यहाँ पे मैं आई हूँ मटकी वाले शॉप में और आप देख सकते हो बहुत ही अलग अलग तरह के जो डिज़ाइन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। साथ ही में बहुत ही प्यारे प्यारे इसके शेप भी है। और यहाँ पे तो बहुत ही सुंदर सुंदर जैसे कलरफुल मटकी आपको मिलेगी, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। यहाँ पे मैं आपको इसकी प्राइस भी बताऊँगी। आप देख सकते हो व्हाइट कलर के भी बहुत ही सुंदर मटके यहाँ पे रखे हुए हैं। और ये जो मैं देख रही हूँ ना अभी, तो इसकी प्राइस है तीन सौ रुपये। और देखिए इससे जो छोटा है ना उसकी ढाई सौ में ये मिलेगा। और जो नल भी लगा हुआ है ऊपर से इसको जो ढकने वाला आता है ना वो भी मिलने वाला है। तो मुझे तो बहुत बढ़िया प्राइस लग रही है। और जो ये वाले मटके हैं वो तो बहुत सुंदर भी है, पानी भी बोल रहे भैया कि बहुत अच्छे से ठंडा होगा, पर इसमें थोड़ा सा कलर किया होता है तो देखिए अच्छे से क्लीन भी करना होता है, वो कैसे करना है वो आगे हम देखेंगे। तो ये वाले जो सिंपल वाले मटके ना, नल तो लगा हुआ है, फिर भी ये मिलने वाले हैं आपको दो सौ रुपये में और बहुत बड़े भी है, इसमें नल नहीं लगा हुआ है। तो ये भैया बोल रहे कि ये देंगे सौ और डेढ़ सौ रुपये में। अलग अलग जैसे जगहों पे अलग अलग इसकी प्राइस हो सकती है। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपके यहाँ पे ये वाले मटके कितने में मिलते हैं। और साथ ही में चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ऐसी यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये वाले जो डिज़ाइन वाले मटके हैं थोड़े से उससे बड़े हैं और ये वाला मुझे ज़्यादा पसंद आ रहा है क्योंकि इसका शेप भी बहुत ही प्यारा है और डिज़ाइन भी यूनिक है। तो इसे ही मैंने परचेस किया है तीन सौ रुपये में। जो भैया बोल रहे थे साढ़े तीन सौ को, तो तीन सौ रुपये में मैंने लिया है, जो कि बहुत अच्छी प्राइस में मुझे मिला है। पर इसके अंदर थोड़ी सी मिट्टी है और इसे हमें अभी क्लीन करना है। या फिर आपका जो पुराना मटका है जो पिछले साल आपने यूज़ किया था, जो कि साल भर पड़ा रहता है, तो उसको भी आपको कैसे फिर से पानी डाल के अच्छे से यूज़ करना है, पीने लायक पानी उसमें बनाना है, तो कैसे आपको उसको रेडी करना होगा वो हम देखते हैं। तो यहाँ पे तो ये नया वाला मटका है, तो यहाँ पे हम पहले तो शुरू में अंदर डालेंगे थोड़ा सा पानी, क्योंकि अंदर जो मिट्टी है ना पूरी सूख चुकी है, तो थोड़ा सा पानी डाल के उसे गीला कर लेते हैं ताकि अच्छे से निकल जाए कम मेहनत में। और एक बात का ध्यान रखिए, जो भी आपकी पुरानी या nayi matki हो उसे आपको ना बहुत सारा पानी पिलाना है। मतलब आप देख रहे हो यहाँ पे मैं ऊपर से पानी डाल रही हूँ, तुरंत वो सूख रहा है। मतलब ये पूरा जो है ना ऐसे सूखा हुआ है। बहुत दिनों से ऐसे ये पड़े होते हैं तो इसको अच्छे से पानी से पूरा आपको भिगोना है, अच्छे से वॉश भी करना है अंदर की तरफ़ से। तो वॉश करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करने वाली हूँ नया वाला स्क्रबर। यहाँ पे आपको नया स्क्रबर नहीं लेना है तो आप कोई भी साफ कपड़ा ले लीजिए और उसे ही साइड में अच्छे से रख दीजिए ताकि आप जब भी मटकी को साफ करें तो उसी कपड़े का यूज़ करें। तो मैं तो नया स्क्रबर ले रही हूँ ताकि इसका जो अच्छे से क्लीनिंग भी हो पाए और स्क्रबर जो है ना मैं इसको साइड में ही रखने वाली हूँ अच्छे से, क्योंकि जब भी इसकी क्लीनिंग अंदर से करनी होगी तो स्क्रबर की मदद से ही करेंगे। और एक बात का ध्यान रखिए, यहाँ पे हमें बिल्कुल भी साबुन का यूज़ नहीं करना है। जितना भी आप साबुन का यूज़ करोगे, हमारा जो मटकी है उसमें से जो भी स्मेल है ना साबुन की, वो आने लगेगी, पानी में भी वो स्मेल जाएगी। तो ये गलती हमें बिल्कुल नहीं करनी, कौन सा भी केमिकल हमें यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पे बस हम स्क्रबर की मदद से अंदर से थोड़ा सा इसको घुमाएंगे ताकि जो भी इसका कलर है, एक्स्ट्रा का जो भी चीज़ें हैं फंसी हुई, वो अच्छे से निकल जाए। तो देखिए अच्छे से मैंने इसको क्लीन कर दिया है, थोड़ा सा आपको कलर भी दिखाई दे रहा होगा अंदर से जो निकला है। तो अब हम दूसरा साफ पानी डाल के थोड़ा सॉफ्ट वाला जो स्क्रबर है ना उस वाली साइड से इसे अच्छे से घुमा देंगे। दोनों साइड, जैसे बाहर की साइड भी करना है, अंदर की साइड भी करना है, क्योंकि बाहर भी हाथ हम लगाएंगे, पानी को, ग्लास को हाथ लगेगा। और जो ढक्कन है ना उसको भी मैं अच्छे से क्लीन कर ले रही हूँ। जो ये ढक्कन मैंने लिया है ना, ये वाला लिया है ताकि जो आपको दिख रहा होगा ये थोड़ा सा जैसे पानी इसके अंदर डाल सकते हैं हम, जैसे पलट के भी रख सकते हैं, ऊपर से भी रख सकते हैं, दोनों साइड फ़ायदा रहेगा। और ये जो मैंने इसका ढक्कन क्लीन कर लिया है, अब हम देखेंगे जो भी हमने मटकी को अच्छे से क्लीन करा है उसके अंदर हमें भरना है पानी, पूरा ऊपर तक पानी भरना है। और एक बात का ध्यान रखिए, पुराना स्क्रबर या पुराना कपड़ा बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिए मटकी को साफ करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने पूरा इसको अच्छे से भर दिया है। अब हम क्या करेंगे, जो भी इसका ढक्कन है इस तरीके से रख देंगे उलट के और इसके अंदर भी पानी डालेंगे, क्योंकि ये भी अच्छे से पूरा मतलब जो भी ड्राई था ना वो अच्छे से गीला होना चाहिए। और अब देखिए ऊपर से भी मैं थोड़ा बहुत पानी डाल रही हूँ। अब हम इसे रखेंगे दो चार घंटे के लिए या फिर रात भर के लिए। दो घंटे में ही आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो पानी है ना कम थोड़ा सा दिखाई दे रहा है, मतलब हमारा जो मटकी है ना वो पूरा पानी सोख ले रहा है। तो ये तो बहुत अच्छा साइन है, ज़रूर ऐसा होना चाहिए। बाद में ना इसकी वजह से ही हमारा जो पानी है इसके अंदर का ठंडा होता है। तो मैंने इसे रात भर के लिए ऐसे ही रख दिया था। अब जैसे सुबह आप हो गए तो एक बार इसमें से पानी निकाल के दूसरा पानी डालिए, थोड़ा सा अंदर से हाथ घुमा के। और जैसे दो बार मैंने इसमें से पानी अभी डाला है, तीसरी बार आप देखोगे इसके अंदर आप जो भी स्मेल थी वो भी चली जाएगी, पानी भी बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। ये पानी मैं बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूंगी, पौधों के अंदर मैं पानी ये डालने वाली हूँ। मटकी को अच्छे से मैंने खाली कर दिया है, बस एक दो ग्लास पानी बचा है। और अब हम देखने वाले हैं हमारी खास ट्रिक pani thanda रखने के लिए। और जब भी आप मटकी को क्लीन करें इस तरीके से ये वाली ट्रिक ज़रूर यूज़ करें ताकि आपका पानी फ्रिज से भी ज़्यादा ठंडा रहे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच लिया है नमक, इतनी बड़ी मटके के लिए एक चम्मच नमक तो काफ़ी है। तो यहाँ पे मैं इसके अंदर इसे डाल रही हूँ।
तो पानी भी है एक दो ग्लास तो काफ़ी हो जाएगा। और अच्छे से हमें जो ये पानी है ना पूरे मटके के अंदर मिक्स करना है, जो कि पूरे मटके को अंदर से लगना चाहिए। ये हम कर रहे हैं इसे बैक्टीरिया फ्री। और दूसरी चीज़ है, ये वाली प्रोसेस से आप देखोगे आपका जो पानी है बहुत ही ज़्यादा ठंडा रहेगा, क्योंकि मटके के अंदर जो छोटे छोटे छेद होते हैं उसे खोलने का काम ये करता है नमक, और इसकी वजह से ही हमारा जो पानी है बहुत ही ज़्यादा ठंडा होता है। आप भी ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि जितना ज़्यादा इसके जो छेद है ना खुले रहेंगे, थोड़ी बहुत हवा, मतलब बहुत ज़्यादा कम छोटे छेद होते हैं, बिल्कुल ऐसे दिखाई देने वाले नहीं, उससे इसमें एयर पास होती रहती है और पानी बिल्कुल ठंडा हो जाता है। तो ये वाली प्रोसेस मैंने अभी कर दी है। अब हमारा जो मटका है वो पानी पीने लायक बन गया है। अब हम क्या करेंगे, चाहो तो आप इसमें पूरा पानी भर के पीने लायक जो पानी है ना भर के रख सकते हो, या फिर आपको एक दिन और इसे धूप दिखाना है या फिर पानी रखना है तो रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। मैंने इसमें डाला है पीने लायक पानी और इस तरीके से पानी डाल के मैंने इसे छोड़ दिया है। जैसे आप देख रहे हो पूरा मैं भर के इसके अंदर डाल रही हूँ। अब हमें क्या करना है, इसका जो ढक्कन है हम लगा के जैसे दो से तीन घंटे आप इसे रखोगे ना तो इसका जो पानी आप देखोगे बिल्कुल फ्रिज से भी ज़्यादा ठंडा हो जाएगा। तो आपके यहाँ पे कौन सा मटका है, पानी ठंडा करने के लिए आप क्या करते हो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। तो यहाँ पे आपको अगर गीला कपड़ा लगा के इसके ऊपर रखना है तो भी रख सकते हो, पर मुझे तो यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं दिख रही है तो मैं तो यहाँ कपड़ा नहीं लगाऊंगी। ये छोटी सी ट्रिक जो मैंने फॉलो की ना, उससे मेरा पानी बहुत ही ज़्यादा ठंडा हो चुका है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, आपको इससे ज़रूर मदद मिलेगी, क्योंकि जब भी हम नया मटका खरीदते हैं थोड़ी सी स्मेल आ जाती है, या फिर पुराना भी जैसे यूज़ करते हैं ना मटका, पानी ठंडा नहीं होता है, तो ये प्रॉब्लम आपको इसके बाद कभी नहीं होगी। साथ ही आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपको ये मटकी कैसे लगी और मुझे ये सही प्राइस में मिली है या नहीं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसे यूजफुल वीडियोज मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं।